Hello friends, welcome again in EXAMPUR BHAIYA। आज आपके लिए लेकर आए हैं railway percentage, railway math का percentage अभ्यास टू का पार्ट फाइव। इससे पहले सारा पार्ट मैंने अपलोड कर रखा है, यदि आपने नहीं देखा है तो आप हमारे channel पर विजिट करिए और उन सभी को आप देख सकते हैं। playlist में और भी सारे video हैं railway lucent math का, आप उनको भी देख सकते हैं। छत्तीस नंबर सवाल, इससे पहले पार्ट फोर में मैंने इसको नहीं करा पाया था क्योंकि थोड़ा सा टेक्निकल इशू था, इसलिए नहीं करा पाया था, तो आज अगले पार्ट में मैं करा दे रहा हूँ इस पार्ट में। तो छत्तीस नंबर सवाल है आपसे, ए और बी का वेतन का योग इक्कीस सौ रुपये है, ठीक है। ए अपने वेतन का अस्सी परसेंट खर्च करता है, मान लिया ये है ए, ये क्या करता है, अपने वेतन का अस्सी परसेंट खर्च करता है, तो ए के पास बच कितना आ रहा है, मैं यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट बच रहा है, ट्वेंटी परसेंट को लिखते हैं एक बटा पाँच, ठीक है, या फिर आप इसे ट्वेंटी परसेंट मतलब बीस बटा अस्सी भी लिख सकते हैं, नो इशू। उसके बाद बी सत्तर परसेंट खर्च करता है, बी कितना खर्च करता है, सत्तर परसेंट खर्च करता है, तो बच कितना आ रहा है, बी यदि सत्तर परसेंट खर्च कर दे रहा है तो तीस परसेंट बचता है, तीस परसेंट को कहते हैं तीन बटा दस, क्या कहते हैं, तीन बटा दस कहते हैं, ठीक है। और ये बचत का अनुपात दे रखा है, मैंने देखिए यहाँ पे बचत लिखा है, ये सारा का सारा बचत है। क्यों लिखा, क्योंकि यहाँ पे हमें बचत का अनुपात दे रखा है, वो अनुपात है चार अनुपात तीन दे रखा है। उम्मीद करता हूँ यहाँ समझे होंगे आप। आप यहाँ पे इसको कट कर सकते हैं, ठीक है। तो टू टाइम्स ये कट हो गया और अब ये क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो क्रॉस जैसे ही मल्टीप्लाई होगा तो ये हो जाएगा टू ए अनुपात थ्री बी, टू ए अनुपात थ्री बी, और यहाँ पे हो जाएगा फोर अनुपात थ्री हो जाएगा हमारे। अब यहाँ पे क्या करिए, यहाँ पे देखिए अनुपात का मतलब तो बटा ही होता है, अनुपात का मतलब बटा होता है, तो यहाँ पे हो जाएगा टू ए बटा थ्री बी, टू ए बटा three B equals to four बटा थ्री। यहाँ पे आप क्रॉस मल्टीप्लाई करिए, तो क्रॉस करिएगा तो यहाँ पे हो जाएगा six A equals to twelve B, और ये कैंसिल हो जाएगा और यहाँ से आपका आएगा A equals to two B. Cross यानी यहाँ से आप इसको कट कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। तो ये कट करेगा सिक्स से टू टाइम्स कट हो जाएगा, तो यहाँ हो गया A equals to two B. और यहाँ से आप क्या करिए, अनुपात निकाल लीजिए, अनुपात निकालिएगा तो यहाँ पे हो जाएगा ए अपॉन बी बराबर हो जाएगा टू अपॉन वन। ये कैसे लिखते हैं आपको अच्छे से पता होगा, इसलिए मैं उतना टाइम नहीं दे रहा हूँ इस पर। तो ये हमने लिख लिया। अब आते हैं सवाल की ओर। ये हो गया हमारा आय। देखिए सवाल क्या कह रहा है, सवाल कह रहा है हमसे कि ए और बी के वेतन का योग इक्कीस सौ रुपए पर ए और बी के वेतन का योग कितना है, वो इक्कीस सौ रुपये। चलिए यहाँ से लिख रहा हूं मैं, इक्कीस सौ रुपये, ठीक है। बट मैं क्या कह रहा हूं, मेरा तो तीन है, ए और बी के वेतन का योग हम हमारा कितना आ रहा है, इसके अकॉर्डिंग तीन आ रहा है, तीन अनुपात आ रहा है, तो ये हो गया टोटल। यहाँ पे योग था तो यहाँ भी मैंने योग ले लिया। अब बोला है ए का वेतन कितना है, तो ए का वेतन हमारे हिसाब से तो दो है, तो यहाँ हमें दो अनुपात का वैल्यू निकालना है। अब इसको सोल्व करिएगा तो ये यहाँ पे देखिए कट हो जाएगा सात, सात बार में ये कट करेगा तो ये हो जाएगा हमारा चौदह सौ रुपये। ये क्या हो जाएगा, चौदह सौ रुपये। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से क्लियर हुआ होगा। और चलते हैं अपने अगले सवाल की ओर। सैंतीस नंबर सवाल, रमेश ने अपनी पत्नी को अपने मासिक वेतन का पैंसठ परसेंट दिया। हमें सबसे पहले ये देखना होगा कि रमेश का वेतन है कितना। तो मैंने मान लिया कि रमेश का वेतन सौ परसेंट है। कितना है रमेश का वेतन, मैंने मान लिया कि सौ परसेंट है। अब ये क्या करता है, अपने पत्नी को पैंसठ परसेंट दे देता है। तो पैंसठ परसेंट यदि पत्नी को दे दिया तो रमेश के पास कितना बचेगा, पैंसठ परसेंट तो अपने पत्नी को दे दिया, तो रमेश के पास अब कितना बचेगा, ओवरऑल इसके पास अब पैंतीस परसेंट बचेगा। कितना परसेंट बचेगा, पैंतीस परसेंट बचेगा। आपको ये बिल्कुल क्लियर होगा। अब देखिए सवाल में क्या कह रहा है, यदि उसकी पत्नी ने साढ़े छह सौ रुपये प्राप्त किए, परसेंट में कितना प्राप्त किया, पैंसठ परसेंट, लेकिन यहाँ पे रुपए में कह रहा है कि उसकी पत्नी ने साढ़े छह सौ रुपए प्राप्त किए, ये रहा साढ़े छह सौ, पर हमें पता है कि परसेंट में पैंसठ परसेंट प्राप्त की है, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, रमेश का वेतन बताइए, हमने तो सौ परसेंट मान रखा है, तो सौ परसेंट यानी सौ से मल्टीप्लाई। अब यहाँ पे आप देखिएगा मैंने ना तो यहाँ परसेंट लिखा ना तो यहाँ लिखा, ऐसा क्यों, क्योंकि परसेंट से परसेंट दोनों जगह कैंसिल हो जाएंगे, इसलिए मैंने लिखा ही नहीं। देखिए ये हमारा कट हो जाएगा टेन टाइम, यानी दस बार में ये कट हो जाएगा। तो यहाँ से जो हमारा आंसर आया एक हजार रुपये, कितना हो गया, एक हजार रुपये पत्नी को मिलता है। चलिए उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। चलते हैं अगले सवाल की ओर। अड़तीस नंबर सवाल को देखिएगा, इसको मैं दो तरीके से और थोड़ा डीपली समझाऊंगा, एक बार समझ जाएगा तो प्रॉब्लम नहीं होगा। अनिल अपने वेतन का दस परसेंट किराए पर, मकान किराए पर खर्च करता है। सबसे पहले मैं ये मान लेता हूं कि अनिल का जो टोटल वेतन है वो सौ परसेंट है। कितना है वो टोटल वेतन उसका सौ परसेंट है। अब देखिएगा सौ परसेंट से दस परसेंट कितने पर किराए, दस परसेंट मकान किराए पर खर्च करता है, तो अनिल के पास अब बचा कितना, अब बचा नब्बे परसेंट बचा, ठीक है। यानी अब जो उसके पास बच रहा है मैं उसको सिर्फ लिख रहा हूं, दस परसेंट किराए पर खर्च हो, मकान किराए पर गया। उसके बाद देखिए जो शेष है, शेष का वह बीस परसेंट बच्चों की शिक्षा के लिए खर्च करता है, तो यानी नब्बे जो है, नब्बे पर वो, यानी अब तो वेतन उसका नब्बे बचा है, नब्बे पर वो क्या करता है, बीस परसेंट बच्चों की शिक्षा पर खर्च करता है। इसका मतलब क्या हुआ, नब्बे यानी बच कितना रहा है उसके पास, बीस परसेंट यदि खर्च कर दे रहा है तो नब्बे का अस्सी परसेंट उसके पास बच रहा है। तो नब्बे का जब आप अस्सी परसेंट निकालिएगा तो आपके पास क्या आएगा, आपके पास चला आएगा बहत्तर परसेंट। कितना निकल आएगा, बहत्तर। आप निकालिए, कैसे निकालिएगा, नब्बे का बहत्तर परसेंट, सॉरी बहत्तर नहीं, नब्बे का अस्सी परसेंट निकालिएगा तो बहत्तर आ जाएगा। अस्सी कहाँ से आया, क्योंकि बीस परसेंट जो है अनिल खर्च कर देता है बच्चों की शिक्षा पर, ठीक है। आगे देखिए, अब ये जो बहत्तर परसेंट उसके पास बचे हैं पैसे, उसमें से वो क्या करता है, शेष का पच्चीस परसेंट कपड़ों पर खर्च कर देता है। शेष तो मतलब बहत्तर बचा है, बहत्तर परसेंट का वो कितना बोला मैंने, हाँ पच्चीस परसेंट बच्चों की कपड़ों पर खर्च करता है। तो पच्चीस परसेंट यदि खर्च कर दे रहा है तो बच कितना रहा है, बच रहा है उसके पास पचहत्तर परसेंट। तो बहत्तर का आप निकालिए पचहत्तर परसेंट, या उसी को कहते हैं फ्रैक्शन में तीन बटा चार। तो निकालिएगा तो ये आएगा आपके पास चौवन। कितना आएगा, चौवन परसेंट। अनिल के पास अब ओवरऑल जो बचा हुआ है वो चौवन परसेंट मात्र बचा हुआ है। अब सवाल में हमसे क्या कह रहा है, चौवन परसेंट नहीं चौवन सौ रुपए बचे हैं। सवाल कहता है कि चौवन सौ रुपए बचे हुए हैं, पर मैं कहता हूं percentage में तो चौवन परसेंट बचे हैं, सही बात है। अब कह रहा है कि उसका वेतन है कितना, मैंने शुरू में कितना माना है वेतन, वेतन तो सौ परसेंट माना है, तो आप सौ से मल्टीप्लाई कर लीजिए, और जैसे ही सौ से मल्टीप्लाई करिएगा तो देखिए यहाँ पे चौवन से चौवन यानी सौ बार में, तो यहाँ पे हमारा दस पर ये सौ और दो जीरो और ऐड कर दीजिए, यानी दस हजार रुपया उसका वेतन था, ठीक है। एक मेथड तो ये हो गया, एक और मेथड है तो देखिए उसको भी देख लेते हैं। इसका सेकेंड मेथड कैसे बनाएंगे, इसको सेकेंड मेथड से मैंने मान लिया कि उसका वेतन एक्स रुपए है, कितना है, अनिल का वेतन एक्स रुपए है, ठीक है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब देखिए सवाल के अकॉर्डिंग अनिल अपने वेतन का दस परसेंट मकान किराए पर खर्च कर देता है, तो उसके पास बचा कितना, दस परसेंट यदि खर्च कर दिया तो देखिए दस परसेंट को क्या लिखता है, यहाँ पे लिख रहा हूं मैं, चलिए लिख नहीं रहा हूं, बस ऐसे समझा रहा हूं शॉर्ट में। दस परसेंट को कहते हैं एक बटा दस कहते हैं, यानी दस का एक भाग खर्च कर दिया तो बचा कितना, नौ भाग बचा हुआ है, यानी नौ बटा दस तो उसके पास बचा हुआ है ना अपने वेतन का अभी भी, ठीक है। आगे देखिए, शेष का वह बीस परसेंट बच्चों की शिक्षा पर खर्च करता है। अब जो भी शेष है बीस परसेंट को कहते हैं एक बटा पांच, बीस परसेंट को क्या कहते हैं फ्रैक्शन में, एक बटा पांच, यानी टोटल पांच भाग में से एक भाग खर्च कर रहा है तो बचा कितना, चार भाग तो बचा हुआ है, यानी चार बटा पांच भाग उसके पास बचा हुआ है, ठीक है। आगे शेष का 25 परसेंट कपड़ों पर खर्च करता है। अब जो भी शेष है वेतन उसका, उसमें से 25 परसेंट वो कपड़े पर खर्च कर रहा है। 25 परसेंट को कहते हैं हम एक बटा चार कहते हैं। क्या कहते हैं? एक बटा चार। बटा में चार है, यानी टोटल चार है। टोटल चार में से एक खर्च कर दे रहा है तो उसके पास बचा अब कितना बचा है? तो अब बचा है तीन बटा चार, ठीक है। अब ये कह रहा है हमसे कि अब उसके पास चौवन सौ रुपए बचा, यानी बराबर हमको लिखना होगा चौवन सौ, ठीक है। और अब आप इसको सोल्व करिए तो यहाँ पर हमारा x का वैल्यू फिर भी सेम टू सेम आएगा, ठीक है। देखिए ये जितने भी बटे में है, दस है, पाँच है, उसके बाद ये चार है, ये सारा का सारा यहाँ पे गुना में आएगा और यहाँ पर जितना x के साथ गुना में है ये सारा का सारा यहाँ पे नीचे में बटा में आएगा। तो ऐसे हो जाएगा हमारा सोल्व। इसको सोल्व करिएगा तो ये हमारा क्या हो जाएगा, आंसर आ जाएगा। और एक और मतलब आगे सवाल के लिए मैं थोड़ा सा बता दूं आपको कि यहाँ पर क्या करते हैं हम, x के साथ देखिए नीचे में हमारा टोटल होता है, नीचे में हमारा टोटल होता है, मतलब ये हमारा टोटल वेतन है, नीचे में यहाँ भी हमारा वेतन है, ठीक है। और हमें निकालना वेतन ही होता है, सौ परसेंट निकालना होता है। ऊपर ये क्या है, ऊपर वो है जो कि हमारे पास बच रहा है। तो अगली बार से हम क्या करेंगे, इस अनुपात को पलट के लिख देंगे तो हमें डायरेक्टली हमें क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। मैं सवाल के माध्यम से समझाऊंगा अगले क्वेश्चन में। चलिए आगे चलते हैं। उनचालीस नंबर देखिए, राम अपनी मासिक आय का बीस परसेंट अपनी घरेलू जरूरतों पर, शेष आय का पंद्रह परसेंट किताब पर और फिर शेष आय का तीस परसेंट कपड़ों पर खर्च करता है, तो बाकी रुपया संचय करता है यानी बचाता है। तो पूरी गणना करने पर उसे मालूम हुआ कि उसने पंचानवे सौ बीस रुपये संचित किया है। कितना? पंचानवे सौ बीस रुपये उसने संचित किया है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको करना क्या है, पंचानवे सौ बीस रुपये लिखना है। देखिए मैंने पिछली video में आपको तरीका बताया था, दो तरीका बताया था, आप दोनों तरीके से बता, बना सकते हैं, लेकिन जो सेकेंड मेथड बताया था मैं उसी मेथड को थोड़ा और शॉर्ट कर रहा हूं। मैंने डायरेक्ट लिख लिया कितना बचाया, ठीक है। अब देखिए अब मैं क्या करूंगा, राम अपनी आय का 20 परसेंट खर्च करता है घरेलू जरूरत पर। यदि 20 परसेंट खर्च कर दिया तो बचाया कितना, 80 परसेंट बचाया। 80 परसेंट को कहते हैं चार बट्टा पांच। अस्सी परसेंट को क्या कहते हैं, चार बट्टा पांच। पांच तो हो गया टोटल, यानी टोटल पांच है और खर्च और बचाया उसने चार है। तो हम क्या करेंगे, उस अनुपात को आप पलट दीजिए, बिना सोचे समझे अनुपात को पलट दीजिए जब आपसे वेतन बोले। पांच बटे चार को मैंने लिख दिया चार बटा पांच, फिर गुना। आगे पढ़ते हैं, आगे है शेष आय का पंद्रह परसेंट किताब पर खर्च करता है। पंद्रह परसेंट यदि खर्च कर दिया तो बचाया पचासी परसेंट। पचासी परसेंट को कहते हैं सत्रह बटा बीस। क्या कहते हैं, सत्रह बटा बीस। पर इसको पलट के लिखेंगे बीस बटा सत्रह गुना। उसके बाद शेष का तीस परसेंट कपड़ों पर खर्च करता है। यदि तीस परसेंट कपड़े पर खर्च कर देता है तो बचाया कितना? सत्तर परसेंट बचाया। सत्तर परसेंट को कहते हैं सात बटा दस, ठीक है। पर इसको हम पलट के लिखेंगे, दस बटा सात लिखेंगे। और अब आप इसको क्या कर लीजिए, सोल्व कर लीजिए। अब इस अनुपात को करिए सोल्व, और जैसे ही सोल्व करेंगे तो आप क्या पाएंगे, आपको मिलेगा यहाँ पे बीस हजार रुपए। कितना आएगा? बीस हजार रुपए। आप देख लीजिए ना, यहाँ से कट करिएगा तो ये सत्रह से कट होगा पूरा का पूरा, और ये पांच से, यानी पूरा पूरा कैलकुलेशन करिए आप, तो देखिए आपको सही सही बिल्कुल सही सही आंसर आ जाएगा। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा, और यदि नहीं आया तो मैंने इस अड़तीस नंबर में first method and second method बताया, आप दोनों मेथड से इसको ट्राई कर सकते हैं, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। चालीस नंबर सवाल, राकेश अपने वेतन का पंद्रह परसेंट सावधि निक्षेप खाते में जमा करता है और शेष के तीस परसेंट को किराया पर खर्च करता है, और यदि हाथ में तेईस सौ अस्सी रुपये नकद है, यानी उसके पास कितना बचा हुआ है, उसके पास बचा हुआ है, और लास्ट में आपसे वेतन पूछा उसका वेतन कितना है, तो वेतन बराबर हो गया, यानी एक्स माना है वेतन, तो वेतन बराबर हो जाएगा तेईस सौ अस्सी रुपये। अब देखिए ये तेईस सौ अस्सी रुपये वो बचाता है, ठीक है। अब करना क्या है, जितना भी फ्रैक्शन यहाँ पे देखिए, जितना भी percentage दिया उससे बचत निकालना है हमको, ठीक है। तो कैसे निकालूंगा, देखिए राकेश अपने वेतन का पंद्रह परसेंट सावधि निक्षेप खाते में जमा करता है। यदि पंद्रह परसेंट जमा कर दिया, चलिए हम पंद्रह परसेंट से देखिए, पंद्रह परसेंट को कहते हैं तीन बटा बीस कहते हैं, क्या कहते हैं, तीन बटा बीस, टोटल भाग बीस है। थोड़ा सा अच्छे समझिए, समझा रहा हूँ। टोटल भाग बीस है, उसमें से तीन भाग को जमा कर दिया तो बचा कितना, सत्रह भाग बचा हुआ है, यानी ये है सत्रह बटा बीस इसके पास अभी है, कितना है, सत्रह बटा बीस भाग। हमें चाहिए, हम हमने क्या कहा, इस अनुपात को पलट दीजिए, तो इसको लिखेंगे बीस बटा सत्रह, क्या लिखेंगे, बीस बटा सत्रह। आगे सवाल पे चलिए, आगे इस सवाल को पढ़िए और कह रहा है और शेष का वह तीस परसेंट किराया पर खर्च करता है। किराया पर यदि तीस परसेंट खर्च करता है, यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, तीस परसेंट को कहते हैं, कितना कहते हैं, तीस परसेंट को कहते हैं तीन बटा दस कहते हैं, ठीक है। तीस बटा सौ करिएगा तो आएगा तीन बटा दस। टोटल भाग दस है, दस में से वो तीन भाग को खर्च कर दे रहा है तो बचा कितना है इसके पास, सात भाग तो अभी भी बचा हुआ है ना, तो टोटल मतलब हो गया इसके पास जो बचा हुआ है वो सात बटा दस भाग है। अब इस दस बट सात बटा दस भाग को क्या करिए, पलट के लिख लीजिए, ठीक है। तो ये हो गया दस बटा सात, कितना हो गया दस बटा सात, सात तो इसके पास बचा हुआ है, सात भाग बचा हुआ है, और हमें निकालना है दस भाग। इस यहाँ भी देखिए सत्रह भाग उसने जमा कर दिया है बैंक में, जबकि उसके हमें निकालना है बीस भाग, यानी ये टोटल था। तो हमेशा देखिए हम इसके रिलेशन में ही इसको फ्रैक्शन को रख रहे हैं। अब इसको कर लीजिए सोल्व। अब आप इसको जब सोल्व करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा चार हजार। कितना आ जाएगा? चार हजार आ जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं डायरेक्टली ये कट रहा है। सत्रह गुना सात एक सौ उन्नीस और एक सौ उन्नीस दूना यानी दो सौ अड़तीस यानी ट्वेंटी टाइम, और ट्वेंटी ट्वेंटी मल्टीप्लाई करिए तो चार सौ और गुना दस चार हजार हो गया। ठीक है, उम्मीद करता हूँ ये सेशन आपको पसंद आया होगा, और यदि पसंद आया तो आप एक लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। पसंद नहीं आया हो तो आप डिसलाइक करने के लिए फ्री हैं। और एक और ज़रूरी बात, यदि आपको खान सर का सारा का सारा प्राइवेट वाली क्लास चाहिए, एप्लीकेशन की क्लास चाहिए, तो आप हमारे इसी चैनल पे चैनल टैब में जाइए, वहाँ पर खान सर नाम, खान सर 2.0 के नाम से एक चैनल है और उस चैनल पर आप विजिट करिए, वहाँ पर आपको सारा video आपको मिल जाएगा। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट video में। और हाँ, नेक्स्ट video जो आपके लिए आएगा वो हाइट एंड डिस्टेंस के लिए आएगा, तो आप तैयार रहिएगा। और एक रिक्वेस्ट है आपसे कि video को शेयर करिए और video को लाइक एंड सब्सक्राइब करिए।